ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता है कि 16 श्राद्ध पक्ष का ये महीना चल रहा है और आपके घर में खुशियाँ आएंगी। बस आपको 5 दाने लेके छोटा सा उपाय करना है। आपके जो पितृ होंगे इस पितृ पक्ष के दौरान बहुत ज़्यादा खुश होंगे और आपका घर खुशियों से भरेगा। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे समझा रहा हूँ, बिल्कुल नया सा उपाय है, करके देखिएगा, फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। लेकिन उससे पहले वीडियो को आप लाइक कर दें। आवाज़ जो भी लोग अचानक से इस वीडियो पर आएँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। देखो बहुत ही ध्यान से समझिएगा, बहुत ही छोटा सा और इससे आसान उपाय कुछ हो ही नहीं सकता। आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, एक कलश लेना, जल का पात्र ले लेना, ठीक है। और इस जल के पात्र में अपने घर से पानी भरना, यानी कि जल भरना। अब आप कहोगे भैया स्टील का लोटा लें कि तांबे का लें कि कौन सा लें, आपके घर में जो भी लोटा आसानी से अवेलेबल हो, जो भी जल का पात्र आसानी से अवेलेबल हो, वो ले लेना, ठीक है। और उसमें क्या करना, अपने घर से जल भरना और उसके बाद इसी जल में क्या करना है, आपको 4 से 5 दाने या फिर एक चुटकी क्या डालने हैं, काले तिल के डालने हैं। कौन से, 4 से 5 चुटकी या फिर 4 से 5 दाने काले तिल के इसी जल में डाल देना, ठीक है। और उसके बाद इस कलश को ले जाएंगे आप पीपल पेड़ के नीचे और अपने पितरों का नाम लेकर के इस कलश को पीपल पेड़ के नीचे आपको डाल देना है। एक चीज़ का ध्यान रखना, अब जो भी आपकी कामना हो वो भी बोलनी है। जैसे मान लीजिए कि आप किसी पेपर की तैयारी कर रहे हैं, किसी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको उस एग्जाम का नाम लेकर के और उस जल के पात्र को पितरों का नाम लेकर के इस पीपल पेड़ के नीचे डालना है, ठीक है, पहला काम। दूसरा, अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आपके पास धन की कमी है, बहुत ज़्यादा पैसे को लेकर आप परेशान हो, तो आपको क्या करना है, उस जल के पात्र को पितरों का ध्यान करते हुए यहाँ पर समर्पित करना और साथ ही साथ आप उनसे कामना करना कि हमारे घर में कभी भी धन की कमी ना हो, पैसों की कमी ना हो, जो भी हमसे गलती हुई हो उसको हमें क्षमा करें। इस तरीके से चढ़ाना। और तीसरा, अगर आपकी कोई भी ऐसी मनोकामना है, आप सोच में बहुत परेशान हो कि हमारी मनोकामना क्यों नहीं पूरी हो रही, तो फिर से वही करना है कि आपको जल के पात्र को यहाँ पर पीपल पेड़ के नीचे चढ़ाना है, पितरों का नाम लेना है और आपकी जो भी कामना हो, जो भी मनोकामना हो, साथ ही साथ अपने पितरों से उस मनोकामना को कह दीजिएगा। अष्टमी का जो दिन होता है या फिर पूरे पितृपक्ष के दौरान किसी भी दिन, कोई भी एक दिन, जो 16 श्राद्ध पक्ष होते हैं उनमें से कोई एक दिन आप इस उपाय को अगर कर लेते हैं तो आपके जो पितृ होते हैं बहुत ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि जो पीपल का पेड़ होता है इसमें पितरों का वास होता है। एक चीज़ का ध्यान रखना, 16 श्राद्ध पक्ष के दौरान बस रविवार के दिन छोड़ करके किसी भी दिन जा करके आप इस उपाय को कर लेना। बहुत ही छोटा सा और आसान सा उपाय है आपकी मनोकामना को पूरी करने के लिए। कोशिश की है आपको अच्छा बताने की, समझाने की। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना। कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आए तो बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, नीचे कमेंट में पूछिएगा, पूरी कोशिश करूंगा रिप्लाई करने की। जो भी लोग आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।